हेलो, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे अमेजिंग से प्लेटफॉर्म Target Gurukul पे। अगर आपने भी DDU University यानी कि Gorakhpur university का एंट्रेंस एग्जाम दिया था, आपको ये चीज़ बहुत अच्छे से पता होगी कि उसका रिजल्ट कुछ दिनों पहले जारी कर दिया था और बच्चों को बेसब्री से इंतज़ार था कि कब से काउंसलिंग होगी। तो काउंसलिंग की जो नोटिस है वो आ चुकी है। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि काउंसलिंग की जो प्रोसेस है कब से होने वाली है, आपको Choice Filling कैसे करनी है, फ़ी पेमेंट कैसे करनी होगी, कब अलॉटमेंट लेटर जारी होगा और अलॉटमेंट लेकर के कहाँ जाना होगा, कितनी फ़ीस जमा करनी है, चाहे आप यूजी के एग्ज़ाम दिए थे चाहे पीजी के लिए दिए थे, जो ये वीडियो है और काउंसलिंग की प्रोसेस है सबके लिए बिल्कुल सेम होने वाली है। तो वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखना, क्योंकि हर एक पॉइंट को हम कवर करेंगे कि कैसे आप काउंसलिंग कर पाओ और कौन-कौन से काउंसलिंग के टाइम पे डॉक्यूमेंट लगेंगे, एडमिशन्स के टाइम पे कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, ये चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि काउंसलिंग बहुत बड़ा इम्पैक्ट डालता है आपके Choice Filling में। अगर आप काउंसलिंग सही से नहीं कराते हो तो आपको मेन कैंपस मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। तो काउंसलिंग से रिलेटेड जुड़ी हुई वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए हम जो नोटिस जारी हुआ है आज, इसके बारे में बात करते हैं कि आपका जो काउंसलिंग है कब से शुरू होगा, कब से नहीं शुरू होगा। उसके लिए आपको सबसे पहले DDU University की वेबसाइट पर आ जाना है। आने के बाद एडमिशन्स वाले पोर्टल पे क्लिक करोगे, जैसे ही वहाँ पे उसके बाद आपको ये देखने को मिल जाएगा। ठीक है, जैसे ही देखने को मिलेगा आप सभी को ये चीज़ पता होगी कि यहाँ से आप अपना रिजल्ट देख सकते हो, यूयू एंट्रेंस टेस्ट, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा counselling procedure for UG and PG programs, यानी कि ये जो प्रोसीजर है काउंसलिंग का यूजी एंड पीजी वो दोनों के लिए सेम होने वाला है। ठीक है, और साथ ही साथ में अगर हम बात करें कि चॉइस, देखो नोटिस आज जारी हुआ, आज 24 तारीख है, अब यहाँ पर लिखा हुआ है Choice Filling from twenty fifth to twenty seventh July, यानी कि तीन दिन का आपके पास समय है। 25 तारीख से लेकर के 27 तारीख के बीच में ही आपको Choice Filling करनी है। उसके बाद आपको कोई भी मौका Choice Filling के लिए नहीं दिया जाएगा। और वहीं बात करें सीट का, जो आपने Choice Filling की है उसका अलॉटमेंट का, सीट एलोकेशन का जो रिजल्ट है वो कब घोषित किया जाएगा, वो 30 जुलाई को, थर्टीथ ऑफ द जुलाई को शाम को 7 बजे अनाउंस किया जाएगा। सही समय पर सटीक जानकारी आपको मिले इसलिए हमारा प्लेटफॉर्म Target Gurukul को सब्सक्राइब जरूर करें। ऑनलाइन फी पेमेंट करने की जो डेट है thirty first July and to second July. आप सोचेंगे कि हम काउंसलिंग की फीस तो पे कर चुके होंगे, फिर हमें कौन सी फीस देनी है? बिल्कुल, वो आपको एडमिशन फी पे करने की डेट की बात कर रहा है। किसकी? एडमिशन फी पेमेंट की बात कर रहा है। अब बहुत सारी ऐसी ज़रूरी जानकारियां जो आपके मन में होंगी लेकिन आप पूछ नहीं पा रहे होगे, शायद आप कमेंट भी करो, वही जानकारी हम आपके पास साझा करने वाले हैं। नीचे, इसके नीचे आपको पीडीएफ मिल जाएगा, उस पीडीएफ में सारी चीज़ें लिखी हैं, वन बाय वन करके डिटेल में डिस्कस करेंगे हम। हर एक यहाँ पे बहुत सारे पॉइंट दिए हैं जिनको लेकर के आपके मन में बहुत सारे डाउट होंगे, सारी चीज़ों को हम वन बाय वन करके डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना, हो सके तो कानों में ईयरफोन लगा लेना, क्योंकि अगर आप नहीं समझोगे, नहीं सीखोगे तो हो सकता है कि आपको मेन कैंपस ना मिले, कोई आपको अफिलिएटेड कॉलेज मिल जाए, उसमें फिर आपको पढ़ना पड़े। फिर आपको डिफरेंस तो मालूम है अफिलिएटेड कॉलेज और मेन यूनिवर्सिटी मेन कैंपस में क्या फ़र्क होता है। सबसे पहले अगर आपको काउंसलिंग करानी है तो यहाँ पे पहला पॉइंट लिखा होगा विश्वविद्यालय की प्रवेश portal triple W D D U admission dot in पर जाएं और ऑनलाइन काउंसलिंग बटन पर क्लिक करें। यानी कि जब भी आप इस वेबसाइट पर जाओगे, वहां पर जाने के बाद ऑनलाइन काउंसलिंग पर क्लिक करें करना होगा। और आपको जब भी काउंसलिंग स्टार्ट होगी, यानी कल, हम आपको पूरा प्रोसीजर करके दिखाने वाले हैं। ठीक है, सारी चीज़ें देखने के लिए कल आपको वीडियो मिल जाएगा जब से स्टार्ट हो जाएगी। काउंसलिंग फॉर्म भरने का नियम, अब देखो काउंसलिंग का जो फॉर्म है उसको भरने का क्या नियम है उसको यहाँ पर लिखा है। लॉगिन करने के बाद अभ्यर्थी को डैशबोर्ड में काउंसलिंग करने का बटन दिखेगा। इस इसे क्लिक करके अभ्यर्थी काउंसलिंग फॉर्म भर के नियम और फॉर्म भरने की प्रक्रिया देख सकता है। अभी जिस बटन पे हमने क्लिक किया था ये उसी बटन की बात कर रहा है, उस पर क्लिक करके आप डैशबोर्ड पर आ सकते हैं और वहाँ पर जो काउंसलिंग भरने की प्रक्रिया है उस प्रक्रिया को पूरा का पूरा देख सकते हैं और सारे के सारे नियम भी जान सकते हैं। अगला है कि काउंसलिंग की फीस कैसे जमा करनी है, उसके ऊपर यहाँ पर लिखा गया है कि उसके बाद काउंसलिंग फीस जमा करने का एक बटन होगा जिसे क्लिक करके अभ्यर्थी को अपनी काउंसलिंग की फीस जमा कर देनी होगी। अब देखो जहाँ पर हमने ये पीडीएफ के लिए क्लिक किया था, जहाँ पे हमने क्लिक किया था वहाँ पे ऑप्शन आएगा, किसका ऑप्शन आएगा, फी पेमेंट का। ठीक है, किसका, फी पेमेंट का ऑप्शन आएगा। आप उस पर क्लिक करेंगे, जो आपकी फीस है वो आपको पे करनी पड़ेगी। उसके बाद सबसे पहले क्या प्रोसीजर होगा, सबसे पहले आपको वेबसाइट पे आ जाना है। उसके बाद सेकंड ऑप्शन होगा आपके पास, सेकंड ऑप्शन बोलेगी सेकंड स्टेप, आपको फी पे करनी पड़ेगी, यानी काउंसलिंग की फी पे करेगी पढ़नी पड़ेगी। और तीसरा स्टेप रहेगा आपके लिए कि अपनी रुचि के अनुसार चॉइस जोड़ें। सबसे टिपिकल, सबसे हार्ड, सबसे इरिटेटिंग टॉपिक, टॉपिक यानी कि सबसे स्टेप बच्चों को लगता है कि हम Choice Filling कैसे करें, कौन से कॉलेज को सेलेक्ट करें या हम कैंपस को किस प्रकार सेलेक्ट करें कि हमको बहुत अच्छा कैंपस, कैंपस यानी कि मेन कैंपस डीडीयू या फिर बहुत अच्छा गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए, जिसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करने वाले हैं। ठीक है, काउंसलिंग फीस जमा करने के बाद अभ्यर्थी अपनी रुचि के अनुसार अधिक से अधिक अलग-अलग कॉम्बिनेशन की चॉइस जोड़े, जिससे अभ्यर्थी की सीट आवंटन की संभावना बढ़ सके। चॉइस को प्राथमिकता के अनुसार क्रम में रखना होगा। यानी कि इसमें कहा गया है जब भी आप अपनी काउंसलिंग में Choice Filling करेंगे तो आप maximum up to maximum colleges को फिल करें। सिर्फ ये नोटिस बता रहा हूँ, आपको मिलने का क्या कैंपस मिलने का एक अलग तरीका है वो बताऊंगा मैं आपको। इसमें लिखा गया है कि मैक्सिमम अप टू मैक्सिमम आपको Choice Filling में कॉलेजेस सेलेक्ट करने हैं। और ध्यान देना, अगर आपको सिर्फ कैंपस चाहिए, क्या सिर्फ कैंपस चाहिए है तो आपको मैक्सिमम Choice Filling नहीं करनी है, ध्यान देना इस बात को। भले यहाँ पर लिखा है अगर आपने Choice Filling में कॉलेजेस को ऐड कर दिया तो आपको कॉलेज ही अलॉट होगा या फिर आपके बहुत ज़्यादा नंबर होंगे तब जाकर के आपको कैंपस मिलेगा। तो ध्यान रखना, जब भी आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना Choice Filling के टाइम पे पहली राउंड में आप सिर्फ DDU university main campus को ही सिलेक्ट करना, उसके बाहर किसी को भी मत सेलेक्ट करना, कोई भी प्राइवेट या गवर्नमेंट कॉलेज को सेलेक्ट मत करना किसी भी कोर्स के लिए, ठीक है। अब अगर आपको यूनिवर्सिटी ही चाहिए, लेकिन अगर आपको कोई भी चलेगा तो फिर आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग मैक्सिमम क्या चॉइस फिल कर सकते हो कॉलेज के लिए, ठीक है। अगला देखेंगे, चॉइस को लॉक करें। सभी चॉइस, सभी विद्यार्थी चॉइस भरने के बाद अभ्यर्थी को अपनी चॉइस को लॉक करने के लिए लॉक का बटन दबाना होगा। यानी कि जब आप Choice Filling में कॉलेजेस भर लेंगे उसके बाद आपको चॉइस को लॉक करना होगा। और ध्यान देने वाली बात यह है, लॉक करने के बाद अपनी चॉइस को आप री एडिट नहीं कर पाएंगे। ये पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो, लॉक करने के बाद चॉइस में कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकेगा। क्या लॉक करने के बाद चॉइस में कोई भी परिवर्तन नहीं किया जा सकेगा। नेक्स्ट अगर हम पॉइंट को देखें तो नेक्स्ट पॉइंट पे आपको देखने को मिलेगा। अब, अब देखो, जैसे कि आपने काउंसलिंग में काउंसलिंग का फी पे कर दिया, Choice Filling की पे किया और उसके बाद अपने कॉलेज भी सिलेक्ट किए, लॉक भी कर दिया। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, जो भी आपने Choice Filling की थी उसका आप चॉइस का प्रिंट लें, यानी कि चॉइस का लॉक करने के बाद अभ्यर्थी अपनी चॉइस का प्रिंट ले सकता है। देखो, आप अपनी, अ, सहजता के लिए जो आपने कॉलेज लिस्ट बनाई है, कॉलेज लिस्ट फिल की है, उसका प्रिंट आउट निकाल लें, क्या निकाल के अपने पास रख लें, इन फ्यूचर आपके बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी इस चीज़ की। नेक्स्ट है काउंसलिंग की Choice Filling की प्रक्रिया तीन दिन चलेगी, यानी कि मैंने आपको बताया पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, तीन दिन तक आपकी प्रक्रिया चलेगी। उन तीन दिनों में किसी भी दिन आप पहले, दूसरे, तीसरे दिन में अपनी Choice Filling करा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद, अ, ध्यान रखिए, यहाँ पे लिखा है चॉइस भरने की प्रक्रिया तीन दिन तक चलेगी। उसके बाद यदि अभ्यर्थी को सीट आवंटित होती है तो अभ्यर्थी को तीन दिन के भीतर निर्धारित शुल्क जमा करना होगा। शुल्क जमा कर, ना करने पर अभ्यर्थी का सीट आवंटन निरस्त कर दिया जाएगा। कहने का मतलब है, मान लो आपने फी पे कर दी, चॉइस लॉक कर दिया, और उसके बाद क्या होगा, तीन दिन के अंदर क्या जब भी अलॉटमेंट रिजल्ट आएगा, थर्टीथ को आएगा ना अलॉटमेंट रिजल्ट, थर्टीथ को रिजल्ट आ जाएगा, उसके तीन दिन के अंदर क्या, तीन दिन के अंदर आपको फीस जमा करनी पड़ेगी, एडमिशन फी। तीन दिन के अंदर आपको एडमिशन फी जमा करनी होगी। अगर आपने, आपको कॉलेज मिल गया है, फीस जमा करनी पड़ेगी। अगर आपने फीस जमा नहीं की है तो आपका जो अलॉटमेंट है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। तीन दिन के अंदर आपने फी पे नहीं किया है तो आपका अलॉटमेंट कैंसिल कर दिया जाएगा। इस बात को याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट है, अगर अभ्यर्थी को उसकी सर्वोत्तम वरीयता नहीं मिलती है, यानी कि अगर आपने जो Choice Filling की थी उनमें से जो कॉलेज आपको चाहिए था वो नहीं मिला, तब आप क्या करो, मान लो आपने क्या किया, बहुत सारे कॉलेज भर दिए, आपने B I D P G college भर दिया, ठीक है, या फिर आप अपने मेन कैंपस, देखो आपको चाहिए तो मेन कैंपस था, मेन कैंपस चाहिए था, आपने बी I D भी डाल दिया और भी महाराणा प्रताप भी करके ऐसे करके कॉलेज बहुत सारे डाल दिए, लेकिन आपको टॉप मोस्ट प्रायोरिटी आपकी क्या थी, डीडीयू, लेकिन आपको क्या मिल गया, आपको देवरिया का या कोई भी कॉलेज ईटीसी आप मान लो, बी I D मिला या महाराणा प्रताप मिला, ठीक है, मिल गया। अब आपको वो नहीं चाहिए, आप चाहते हो कि नहीं हमको नहीं चाहिए, मिल गया अलग बात है। अब हम क्या करेंगे, हमें डीडीयू मिल जाए, तो आप उस टाइम पे अपग्रेड करना, उस अगर आपको नहीं चाहिए तो सिर्फ अपग्रेड करना, यहाँ पे लिखा होगा अगर अभ्यर्थी को उसकी सर्वोत्तम वरीयता नहीं मिलती है जो आपने चॉइस किया था आपने सबसे पहले नंबर पे, अभ्यर्थी को जो सीट आवंटित हुई है उसका पेमेंट करने के बाद अपग्रेड करने का ऑप्शन मिलेगा। ध्यान रखना, पेमेंट करने के बाद ही आपको अपग्रेड करने का ऑप्शन मिलेगा। अब आपका मन में क्वेश्चन आ रहा होगा, यदि अपग्रेड करने पर क्लिक करता है तो सीट उपलब्ध होने पर मेरिट की वरीयता क्रम में उसकी Choice Filling, हाँ देखो, अब देखो अगर आप अपग्रेड कर दोगे तो जब सेकेंड राउंड यानी मॉपअप राउंड होगा तब आपको ज़्यादा चांसेस है कि आपको यूनिवर्सिटी मिल जाएगा। अब आपके पास एक कंफ्यूजन ये आएगा कि मान लीजिए जो सेकंड राउंड होगा, कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जिन्होंने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट नहीं किया होगा, क्यों? क्योंकि उनके मार्क्स एलिजिबल उस क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं कर रहे होंगे जो राउंड वन में था। तो राउंड टू में भी बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे और वो बच्चे भी होंगे जिन्होंने अपने चॉइस को अपग्रेड किया होगा। क्या किया होगा? अपग्रेड किया होगा। तो डाउट ये हो सकता है कि किसको पहले प्रेफरेंस दिया जाएगा, जिसने अपग्रेड किया उसको प्रेफरेंस दिया जाएगा या जिसने राउंड टू में पार्टिसिपेट किया है। तो ध्यान रखना, जिस बच्चे ने अपग्रेड किया है, फर्स्ट राउंड में अपग्रेड किया है, उसको सबसे ज़्यादा मोस्ट प्रायोरिटी दी जाएगी। यहाँ पर लिखा हुआ है कि अपग्रेड ऑप्शन में यदि अभ्यर्थी को उच्च वरीयता की सीट आवंटित नहीं होती है तो उसका पूर्व में आवंटित, ये तो अलग बात लिखी है, जो चीज़ मैंने बोल दी वो यहाँ पे लिखी है, आप पढ़ोगे तो मिल जाएगी काउंसलिंग में, ठीक है। यह देखो यहाँ पे लिखा है, तो सीट उपलब्ध होने पर मेरिट के वरीयता के क्रम में उसकी चॉइस की प्राथमिकता के अनुसार सीट आवंटित होती है, ठीक है। अब यहाँ पे ये क्या लिखा है, नेक्स्ट वाला, नेक्स्ट वाले में ये लिखा है, हाँ अब इसमें ये लिखा है कि अगर क्या, अगर मान लो आपने अपग्रेड किया, क्या अपग्रेड किया, आपको मान लो महाराणा प्रताप मिला तो आपने अपग्रेड किया डीडीयू में और आपका अपग्रेडेशन नहीं हुआ, नहीं हुआ मतलब आपको डीडीयू नहीं मिला, तो क्या आपकी महाराणा प्रताप की जो सीट थी वो छूट जाएगी? ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर लिखा गया है कि अपग्रेड ऑप्शन में यदि अभ्यर्थी को उच्च वरीयता का सीट आवंटित नहीं होता तो उसको पूर्व में आवंटित सीट प्राप्त हो जाएगी। यानी कि फर्स्ट राउंड में आपको जो भी कॉलेज मिला था उस कॉलेज में आप वापस चले जाओगे अगर आपको यूनिवर्सिटी नहीं मिली। नेक्स्ट एंड लास्ट नहीं है, आगे देखेंगे।
द्वितीय चरण की काउंसलिंग में सीट आवंटन की की प्राथमिकता। अब देखो सेकेंड राउंड में जो काउंसलिंग होगी उसकी प्राथमिकता क्या होगी, यानी कि किसे सीट पहले मिलने के ज़्यादा चांसेस होंगे, किसको ज़्यादा प्रायोरिटी मिलेगी। ये चीज़ की मैंने बात अभी कर ली, थोड़ी पहले ही मैंने एक पॉइंट पहले ही बता दिया कि जिस बच्चे ने फर्स्ट राउंड में अपग्रेड किया होगा उसको सबसे पहले प्रायोरिटी मिलेगी और जिसने सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट किया होगा उसको प्रायोरिटी बाद में मिलेगी। तो कोशिश करना कि फर्स्ट राउंड में हर बच्चा पार्टिसिपेट करे, हर बच्चा डीडीयू सेलेक्ट करे, सीट ना मिलने पर अपग्रेड करे, ठीक है। ये मत सोचना कि मेरे थोड़े से नंबर कम है मैं फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट नहीं करूँगा, सेकेंड में करूँगा, ये मत सोचना। फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट करना और क्या करना, अपग्रेड करना, अगर कॉलेज आपको यूनिवर्सिटी का नहीं मिलता है तब। अब लास्ट स्टेप आने वाला, अलॉटमेंट लेटर का आप प्रिंट कर लो। अभ्यर्थी निर्धारित शुल्क जमा करने के बाद अलॉटमेंट का प्रिंट ले सकता है, ले नहीं सकता है। जो भी आपने पेमेंट किया है उस पेमेंट की रिसिप्ट आपके पास होनी चाहिए, उसका प्रिंट लेकर के रख लेना, एडमिशन के टाइम पे उसका आपको ज़रूरत पड़ेगा। अगला एंड लास्ट पॉइंट है प्रमाण पत्रों का सत्यापन, यानी कि सबमिशन ऑफ द डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। अलॉटमेंट लेटर प्राप्त होने के तीन कार्य दिवसों के भीतर अभ्यर्थी को अपने संकाय, विभाग, कॉलेज में अपनी सभी प्रमाण पत्रों को सत्यापित करने के लिए संपर्क करना होगा। अब इसमें हम ये भी जानेंगे कौन-कौन से वो प्रमाण पत्र होंगे जो आपको सत्यापित करने के लिए अपने कॉलेज वगैरह में जाना पड़ेगा। इस पॉइंट, इस लाइन में कहा गया, इस पॉइंट में कहा गया है इन केस इनकेस क्या एब्सोल्युटली आपको कोई बहुत अच्छा कॉलेज नहीं तो आपको मेन कैंपस मिल ही जाएगा, ये गारंटी है अगर आपके आप Target Gurukul के साथ शुरू से जुड़े हुए हैं, ठीक है। मान लो आपको DDU University मिल गई, फिर आपको क्या करना होगा, जैसे कि आपका रिजल्ट आया, ठीक है, और आपको अलॉट हो गया, क्या अलॉट हो गया DDU University. क्या अलॉट हुआ, DDU University. अब ध्यान देने वाली बात यह है कि बिटवीन द थ्री डेज, यानी कि तीन दिन के भीतर ही, तीन डेज के अंदर ही आपको DDU University के कैंपस में जाना पड़ेगा। आपको बताया जाएगा, हम भी आपको बताएंगे कि कौन से डिपार्टमेंट में, कौन से विभाग में जाना है अपने डॉक्यूमेंट को वेरीफाई कराने के लिए। आपको तीन दिन के अंदर ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने के लिए जाना पड़ेगा। क्या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने के लिए तीन दिन के अंदर जाना पड़ेगा, जब आपका अलॉटमेंट कंफर्म हो जाएगा उसके बाद। अब आपके मन में कंफ्यूजन होगी कि इसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट वेरीफाई करने के लिए हमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की आवश्यकता पड़ेगी, ठीक है। तो उसमें बहुत सारी डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता पड़ेगी, लाइक आपने जो भी अपलोड किए होंगे, जैसे कि क्लास टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ टेंथ की तो वैसे नहीं लगी होगी, ट्वेल्थ की मार्कशीट लगी होगी, ट्रांसफर सीट सर्टिफिकेट यानी कि जिसे हम टीसी बोलते हैं, गैप सर्टिफिकेट, अगर आपने कास्ट सर्टिफिकेट लगाया है तो आपको कास्ट लगाना पड़ेगा, लेकर के जब होना चाहिए उस वक्त आपके पास होना चाहिए जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के कराओ। ईडब्ल्यूएस लगाया तो ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके लिए हम एक सेपरेट वीडियो भी बना देंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेकर के जाएँ। तब तक आपसे कोई भी एक सिंगल नोटिफिकेशन मिस ना हो डीडीयू के लिए, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी दिक्कत परेशानी हो तो कमेंट जरूर कर देना। Thank you, have a nice day, bye bye.